Hello everyone, welcome to IFAS. तो दोस्तों आज के सेशन में हम रिएजेंट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस करने हैं, ठीक है। चलो ये रहा आपका first question. The major product form in the reaction on one three butadiene with bromine is, ठीक है। यहाँ पर अगर आप वन थ्री ब्यूटाडाइन की रिएक्शन अगर ब्रोमीन के साथ में कराते हो तो आपको मेजर प्रोडक्ट कौन सा मिलेगा ये आपको बताना। वन थ्री ब्यूटाडाइन की रिएक्शन अगर आप ब्रोमीन के साथ में कराते हो तो कौन सा मेजर प्रोडक्ट होगा, ए बी सी डी, आपको चार ऑप्शन दिए गए। सबसे पहले तो आपको वन थ्री ब्यूटाडाइन का स्ट्रक्चर्स बनाते आना चाहिए। वन थ्री ब्यूटाडाइन का स्ट्रक्चर्स कैसा होता है भाई, यहाँ पर C H two C double bond C H C double bond C H, numbering दे देना वन टू थ्री फोर, वन और थ्री पोजीशंस पे आपकी अल्केन है, और कितने कार्बन है, चार, ब्यूटाडाइन आ जाएगा वन थ्री ब्यूटाडाइन, ठीक है। जैसे मैं इसकी रिएक्शंस कराता हूँ भाई ब्रोमीन के साथ, तो यहाँ पर समझ जाना चाहिए कि यहाँ पर कौन सी रिएक्शंस होंगी भाई, रेडिकल थ्रू मैकेनिज्म होगा। यहाँ से बी आर के रेडिकल टूटेंगे, यहाँ से रेडिकल बने हुए हमारे बी आर रेडिकल, ठीक है। यहाँ से पाई बॉन्ड ब्रेक होगा, यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन्स, यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर मिला के पाई बॉन्ड फॉर्म करेंगे, दोनों पे एक एक इलेक्ट्रॉन्स आ जाएगा ये वाले कार्बन्स पे। यहाँ से क्या बना सी, ठीक है, रेड पेन यूज करते, यहाँ पर आ जाया कार्बन के ऊपर रेडिकल, और यहाँ पर सी एच, यहाँ पर डबल बॉन्ड, यहाँ पर सी एच और यहाँ पर सी एच टू के ऊपर रेडिकल। अब यहाँ पर जो दो ब्रोमीन के रेडिकल मिले वो बाइंड हो जाएंगे, यहाँ पर एक ब्रोमीन का रेडिकल बाइंड हो जाएगा भी, और यहाँ पर एक रेडिकल ब्रोमीन का बाइंड हो जाएगा। तो यहाँ से आपको प्रोडक्ट मिल जाएगा, ये रहा सी एच टू ब्रोमीन, यहाँ पर C H C double bond C H और यहाँ पर सी एच टू। ये होगा आपका मेजर प्रोडक्ट। क्यों भाई ये मेजर प्रोडक्ट क्यों होगा? तो यहाँ पर अगर आप देखते हो, यहाँ पर जो आपका रेडिकल है कैसे है भाई, स्टेबल रेडिकल है थ्रू रेजोनेंस, स्टेबल रेडिकल, ठीक है, स्टेबल रेडिकल है, तो यहाँ पर रेजोनेंस थ्रू स्टेबलाइज हो सकता है रेडिकल, तो यहाँ पर ये होगा आपका मेजर प्रोडक्ट। तो देख लो ऐसा ऑप्शन कहाँ पर है, अगर आप देखते हो यहाँ पर तो आपको ऐसा ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पर होगा आपका डबल बॉन्ड, ठीक है, सी एच टू बी आर, तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, ऑप्शन बी होगा आपका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई यहाँ पर क्या पूछा गया। Next question.
यहाँ पर देखो सेकंड सेकंड आपका एग्जांपल IIT JAM 2006 का एग्जांपल है, the major product of the reaction is. यहाँ पर आपको कुछ बेंजीन कंपाउंड दिया गया, लिख लेते हैं भाई यहाँ पर सी एच ओ, यहाँ पर ओ एच। अगर आप इसकी रिएक्शंस कराते हो B R two in presence of Lewis acid. Lewis acid क्या होता है? लोन पेयर एक्सेप्टर। यहाँ पर ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है। लिविस एसिड कौन सा है भाई? F E B R three. यहाँ से दे देंगे, यहाँ से क्या बना भाई आपका कुछ इस तरह से सी एच ओ, यहाँ पर ऑक्सीजन के ऊपर आ गया पॉजिटिव चार्ज और यहाँ पे F E B R three के ऊपर आ गया नीट। अब ऑक्सीजन के ऊपर अगर पॉजिटिव चार्ज आता है तो किसके तरह एक्ट करेगा? इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। तो ये क्या बन गया भाई आपका इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। और इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप कैसे? इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप आपके मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप होते हैं। यहाँ पर जो भी इलेक्ट्रोफाइल बाइंड होगा कौन से पोजीशंस पे होगा? मेटा पोजीशंस पे। तो यहाँ पर अगर बात करूँ मैं तो यहाँ पर जो सी एच ओ है और जो ये ग्रुप है दोनों कैसे है? मेटा। तो दोनों के मेटा पोजीशंस पे आपका बी आर लग जाएगा। बी आर हमारा इलेक्ट्रोफाइल है, तो दोनों की मेटा पोजीशंस कौन सी है भाई यहाँ पर? यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो सर यहाँ पर ये वाली पोजीशन इसके रिस्पेक्ट में मेटा है, ये वाली पोजीशन इसके रिस्पेक्ट में भी मेटा, दोनों इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, तो दोनों की मेटा पोजीशंस के रिस्पेक्ट में आपको प्रोडक्ट मिलेगा। यहाँ पर आ जाएगा आपका ओ एच, यहाँ पर C H O, final product बता रहा हूँ मैं, और यहाँ पर जुड़ गया आपका बी आर। देख लो ऐसा जहाँ पर C H O and O H के रिस्पेक्ट में ब्रोमीन लगा हुआ है मेटा पे, तो ऐसा आपका करेक्ट ऑप्शन एक ही है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई यहाँ पर, the major product X in the reaction is, IIT JAM 2006 का है। यहाँ पर दो methyl ortho to each other है। अगर इसकी रिएक्शंस कराता हूँ मैं लिविस एसिड के साथ में, यहाँ पर प्रोडक्ट क्या फाइंड आउट होता है, प्रोडक्ट क्या मिलता है ये आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको टेम्परेचर दिया है, उसके साथ में ट्रेस ऑफ वाटर लिखा है, तो यहाँ पर कुछ आपकी आइसोमराइजेशन रिएक्शंस हो रही होंगी। कैसे भाई? तो भाई यहाँ पर आपको वाटर है, वाटर दिया गया, यहाँ पर लिविस एसिड है, लिविस एसिड अभी देखा हमने, लिविस एसिड के पास वैकेंट ऑर्बिटल्स रहता है, ये ऑक्सीजन के पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, ये कोऑर्डिनेट करेंगे भाई, यहाँ से बन जाएगा ओ एच, यहाँ पर ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज, यहाँ पर A L C L three उसके ऊपर निगेटिव चार्ज। अब यहाँ पर आपको कंपाउंड दिया गया benzene, benzene compound substituted benzene, यहाँ पर सी एस थ्री है, यहाँ पर सी एस थ्री है, मान लो भाई यहाँ पर ये आपका, ये तो कंफ्यूज हो जाओगे, यहाँ पर लिख लेता हूँ।
ठीक है, यहाँ पर सी एस थ्री है और यहाँ पर सी एस। अब बेंजीन के पास पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, मीन्स न्यूक्लियोफाइल की तरह एक्ट कर सकता है। तो यहाँ से क्या आता है, ये पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ये एच प्लस एब्स्ट्रैक्ट करती है। यहाँ से जो ऑक्सीजन के ऊपर जो पॉजिटिव चार्ज जो स्टेबल नहीं होता उसे न्यूट्रलाइज करती है। यहाँ से क्या बना, यहाँ से बना है आपका, यहाँ पर जुड़ गया आपका हाइड्रोजन और सी एस थ्री, और यहाँ पर आ जाएगा कार्बोकैटायन। क्यों, क्या कहते हैं, बाद में इसने एरोमेटिसिटी लॉस की है तो भाई फिर से एरोमेटिसिटी गेन करने की कोशिश करेगा, क्योंकि एरोमेटिक कंपाउंड ही स्टेबल कंपाउंड होते हैं। यहाँ से एरोमेटिसिटी गेन होगी, हाइड्रोजन्स निकलेगा, सॉरी यहाँ से ये निकलेगा, मिथिल निकलेगा, मिथिल निकलेगा। क्यों भाई जान लेते हैं यहाँ पर क्यों निकलेगा मिथिल। यहाँ से आपका जुड़ जाएगा, बन जाएगा टोलो, और यहाँ से क्या निकलेगा आपका कार्बोकैटायन निकलेगा। कार्बोकैटायन मीन्स इलेक्ट्रोफाइल की तरह एक्ट हो सकता है, ये आपका न्यूक्लियोफाइल की तरह। इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस हो जाएंगी। भाई ये कैसा है आपका ortho para directing, ortho para directing. तो भाई यहाँ पर प्रोडक्ट मिल जाएगा आपको। यहाँ पर देखो मेटा पे, मेटा पे तो हो नहीं सकता, यहाँ पर ओ एच ओ एच ये भी नहीं, यहाँ पे बेंजीन तो नहीं, यहाँ पर पैरा पोजीशंस पे भाई आपका इलेक्ट्रोफाइल बाइंड हो जाएगा। सिंपल सी आपकी इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशंस रिएक्शंस हो रही है, अल्काइलेशंस रिएक्शन, फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन। पहले आइसोमेराइजेशन होगा, ठीक है, क्योंकि टेम्परेचर गिवन है। आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी। इजी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर। The main product obtain in following reaction is, IIT JAM 2007 का क्वेश्चन है यहाँ पर। यहाँ पर कुछ आपको एक्टिव मिथिलीन कंपाउंड दिए गए और यहाँ पर क्या है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। सबसे पहले एसिड बेस रिएक्शंस होती है, मिथिल के ऊपर निगेटिव है, पहले बेस की तरह एक्ट करेगा। यहाँ पर जो हाइड्रोजन है ये सबसे ज्यादा एसिडिक होंगे, तो यहाँ से इनोलेट आयन बनाएंगे। ये बना भाई इनोलेट आयन, ठीक है, ये बना इनोलेट आयन। यहाँ से O माइनस, यहाँ पर मिथिल। अब यहाँ पर इनोलेट आयन है, ऑक्सीजन के ऊपर निगेटिव चार्ज है, ये स्टेबलाइज होना चाहेगा, कोई भी चार्ज ज़्यादा समय तक एग्जिस्ट नहीं कर सकता, न्यूट्रल फॉर्म में स्टेबल रहते। यहाँ से ये डबल बॉन्ड, यहाँ से भी हमें H प्लस दिया गया, फिर से क्या करेंगे आपका स्टार्टिंग मटेरियल बना लेंगे अभी। आपको प्रोडक्ट फिर से क्या मिला आपका स्टार्टिंग मटेरियल, तो आपका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन ए। पहले एसिड बेस रिएक्शंस होती है, याद रखना, ठीक है। तो यहाँ पर आपको फिर से फाइनल प्रोडक्ट आपका रिएक्टेंट मिल जाएगा, ठीक।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर क्या पूछा गया, during Wittig reaction a phosphorus ylide get converted into. यहाँ से एक स्टेबल मॉलिक्यूल बाहर निकलता है जिसका नाम है ट्राइफिनिल फॉस्फाइट ऑक्साइड, ठीक है। ऑक्सीजन और फास्फोरस का बॉन्ड स्ट्रांग होता है, इसलिए ये ये रिएक्शन का ड्राइविंग फोर्स होता है ट्राइफिनिल फॉस्फाइट ऑक्साइड। इसका मैकेनिज्म कैसे होता है भाई, यहाँ पर आपको अल्डिहाइड मान लो, इसकी रिएक्शन अगर आप फास्फोरस इलाइड के साथ में कराते हो, ये रहा आपका फास्फोरस इलाइड, इसके ऊपर पॉजिटिव, कार्बन के ऊपर निगेटिव, ठीक है। मान लो यहाँ पर कार्बन के ऊपर निगेटिव, ये आपका कौन सा ylide, phosphorus ylide, phosphorus ylide. ये न्यूक्लियोफाइल की तरह एक्ट करेगा, ये इलेक्ट्रोफाइल, यहाँ से क्या बना है आपका, यहाँ से बन जाएगा आर सी ओ, यहाँ पर आपका सी एच टू और यहाँ पर पी पी एस थ्री। ये बन गया आपका बीटेन, इस, इसका नाम है भाई बीटेन, बीटेन कहते हैं इसे, ठीक है। बाद में यहाँ पर ऑक्सीजन और फास्फोरस का बॉन्ड स्ट्रांग होता है, बन जाएगा। यहाँ से बन जाता है ऑक्सोफॉस्फेटेन, यहाँ से क्या बनेगा भाई ऑक्सोफॉस्फेटेन पी पी एस थ्री, और यहाँ पर ये, ये यहाँ, ये यहाँ, इसका नाम क्या ऑक्सोफॉस्फेटेन। यहाँ पर अल्कीन बन जाएंगी और यहाँ पर आपका triphenyl phosphite oxide stable molecule बाहर निकल जाएगा। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शंस क्या होगा, ऑप्शंस, ठीक है। कौन सी रिएक्शन है आपकी, विटिग रिएक्शन, बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं यहाँ पर, ठीक है। IIT JAM 2008 का क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको कंपाउंड दिया गया है, उसकी रिएक्शन अगर आप करते हैं K two C O three, K two C O three क्या है, बेस है, एसिडिक प्रोटॉन को पिक करेंगे। यहाँ पर अगर बात करें तो एसिडिक प्रोटॉन कौन सा है भाई, यहाँ पर पी एच लगा हुआ है, यहाँ पर आपका O H above the plane mention है और यहाँ पर C double bond O S दिया है। के टू सी ओ थ्री आपका बेस है, तो बेस क्या करेगा भाई, एसिडिक प्रोटॉन को पिक करेगा, यहाँ से ओ माइनस बनाएगा, यहाँ से ओ माइनस बन गया अभी, ये लो, ये रहा आपका ओ माइनस। अब यहाँ पर ये न्यूक्लियोफाइल की तरह एक्ट कर सकता है, माना इतना अच्छे से न्यूक्लियोफाइल की तरह एक्ट नहीं करेगा, लेकिन हम इसे कह सकते हैं सॉफ्ट न्यूक्लियोफाइल। और यहाँ पर आपको इलेक्ट्रोफाइल भी जनरेट करके दिया गया पी आर, और यहाँ पर पी एच बेंजिल ब्रोमाइड। तो भाई कर देंगे रिएक्शन, ऑक्सीजन इस पर अटैक करेगा, यहाँ से ब्रोमीन बाहर, तो यहाँ से प्रोडक्ट क्या बना पी एच सी एच टू, यहाँ पर ओ एच।
यहाँ पर C double bond O C H two P H. तो देख लो ऐसा ऑप्शन कहाँ पर, जहां पर ओ एच की स्टीरियोकेमिस्ट्री एज इट इज, जिसपे कोई रिएक्शंस नहीं हुई है, क्योंकि सबसे पहले एसिडिक प्रोटॉन को पिक करेगा, तो यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन ए। ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पर क्या पूछा गया, IIT JAM 2012 का क्वेश्चन है आपका, electrophilic nitrations of the following compound follows the trend. यहाँ पर आपको चार कंपाउंड दिए गए, यहाँ पर पी क्यू आर एस, और यहाँ पर आपको पूछा गया इलेक्ट्रोफिलिक नाइट्रेशंस का रेट। ठीक है, इलेक्ट्रोफिलिक नाइट्रेशंस मीन्स ये सारे कंपाउंड आपके न्यूक्लियोफाइल की तरह एक्ट करेंगे। इलेक्ट्रोफाइल कौन होगा यहाँ पर, इलेक्ट्रोफाइल होगा आपका NO2 प्लस। तो भाई इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफिलिक जितना अच्छा होगा उतना इजीली अटैक होगा, तो हम कह सकते हैं कि रेट ऑफ रिएक्शंस बढ़ेगा, जितना ज़्यादा न्यूक्लियोफिलिक उतना अच्छे से इलेक्ट्रोफाइल पर अटैक करेंगे। देख लो यहाँ पर, यहाँ पर बेंजीन रिंग तो सब में कॉमन है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर देखें तो यहाँ पर नाइट्रोजन के जो लोन पेयर्स है ये कॉन्जुगेशंस में इन्वॉल्व है, तो ये प्लस एम से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डोनेट कर रहा है, जिससे रिंग क्या हो रही है, एक्टिवेट हो रही है, मोर इलेक्ट्रॉन रिच बन रही है, तो इलेक्ट्रोफाइल पे जल्दी से अटैक करेगा क्योंकि बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी रिंग में आ रही है। यहाँ पर इथिल ग्रुप है तो ये क्या करेगा भाई, हाइपर कॉन्जुगेशन से देगा, हाइपर कॉन्जुगेशन या फिर हम मान लो इंडक्टिव, ये भी इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है तो रिंग की तरफ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी आ रही है अभी। लेकिन P एंड Q की बात करें तो यहाँ पर जो क्लोरीन है माइनस आई इफेक्ट बता रहा है, ठीक है, और यहाँ पर एस ओ थ्री एस तो माइनस एम से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अपनी तरफ पुल कर रहा है। तो जो P एंड Q है अगर मैं बात करूँ तो ये कैसे है भाई, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, और ये कैसे है आपके इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप। जो हमारी ऑर्डर है मेसोमेरिक इफेक्ट सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डोनेट करते हैं, फिर आपके रेजोनेंस, फिर हाइपर कॉन्जुगेशंस और फिर लास्ट में इंडक्टिव, लेकिन कौन से प्लस वाले, ठीक है, प्लस वाले भाई, प्लस वाले। तो यहाँ पर बात करूँ तो सर यहाँ पर प्लस यम सी में है या सॉरी आर कंपाउंड में, तो आर देख लो, ये ऑप्शन तो ऐसे ही हो गए एलिमिनेट, आर आपके दो इसमें दिया है। फिर आपका कौन हो जाएगा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप कौन सा है भाई, फिर बाद में आपका एक ही इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है इथिल, तो आपका यस हो जाएगा, आर के बाद आ जाएगा यस, तो आपकी करेक्ट ऑर्डर हो जाएंगे बी। ठीक है, आप एलिमिनेशन मेथड भी यूज कर सकते हो, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को समझते हैं भाई। यहाँ पर।
Identify the starting material first in the given reaction. IIT JAM 2014 का क्वेश्चन। यहाँ पर आपको प्रोडक्ट बनाकर दिया, रिएजेंट भी गिवन है, यहाँ पर आपको OH दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको स्टार्टिंग मटेरियल अब की बार फाइंड आउट करना है। <clears throat> तो यहाँ पर आपको कुछ स्टीरियोकेमिस्ट्री मेंशन है, साइक्लोहेक्सेन। तो हम क्या करेंगे भाई, हम एक काम कर लेते हैं, यहाँ पर चेयर कॉन्फॉर्मेशन जो स्टेबल कॉन्फॉर्मेशन से बना लेते पहले कंपाउंड का। बी कंपाउंड का क्या आ जाएगा चेयर कॉन्फॉर्मेशन, ब्रोमीन नीचे, तो यहाँ पर यहाँ पर OH ऊपर, ठीक है। सी कंपाउंड का क्या आ गया, तो कुछ इस तरह से आ जाएगा, ये लो OH, यहाँ पर ब्रोमीन, और यहाँ पर डी कंपाउंड का OH, यहाँ पर ब्रोमीन। अब यहाँ पर आपको क्या दिखाई दे रहा है, सब में ब्रोमीन और OH है, लेकिन यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन सबका अलग अलग है। यहाँ पर ब्रोमीन और OH कैसे है भाई, सी। हमें जो लिविंग ग्रुप है, जो ब्रोमीन है और OH कैसा होना चाहिए, एंटी पेरिप्लेनर, तभी भाई इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है। यहाँ पर इसका सिग्मा एंटी बॉन्डिंग यहाँ पर है, सॉरी इसका सिग्मा एंटी बॉन्डिंग यहाँ पर है, इतना इजीली नहीं दे पाएगा, यहाँ पर भी नहीं दे सकता, यहाँ पर भी ट्रांस एंटी पेरिप्लेनर नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है। लेकिन यहाँ पर बात करूँ तो यहाँ पर जो ब्रोमीन है बिल्कुल ऑक्सीजन के लोन पेयर के पास है। यहाँ पर जो ज्योमेट्री वो कैसी है, एंटी पेरिप्लेनर। जब भी आपको यहाँ पर साइक्लोहेक्सेन के केस में आपको अगर प्रोडक्ट फाइंड आउट करना है तो यहाँ पर आपको लिविंग ग्रुप कैसा चाहिए, एंटी पेरिप्लेनर। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स दे देगा, ये सिग्मा बॉन्डिंग टूटेगा और यहाँ से आपका इपोक्साइड फॉर्म, ठीक है, ये बन गया भाई इपोक्साइड। आपका प्रोडक्ट कौन सा होगा, स्टार्टिंग मटेरियल, स्टार्टिंग मटेरियल हो गया आपका ऑप्शन डी। इजी क्वेश्चन था, सिर्फ आपको स्टेबल चेयर कॉन्फॉर्मेशन बनाकर देखना था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर। The structure of the uh, major product in the following reaction is IIT JAM 2014 का क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको कंपाउंड दिया गया, उसकी रिएक्शन अगर आप M E two C O L I के साथ में कराते हो तो प्रोडक्ट क्या मिले। M E two C O L I क्या है भैया आपका, Gilman reagent, sir Gilman reagent है। और गिलमन रिएजेंट कैसा होता है, soft nucleophile, soft nucleophile due to copper. ये इसकी सिलेक्टिविटी कैसी होती है, वन फोर एडिशंस बताता है, या फिर आप उसे कह लो माइकल एडिशन।
ठीक है, कॉपर की वजह से ये कैसा बन जाता है, सॉफ्ट न्यूक्लियोफाइल। तो यहाँ पर अगर बात करूँ तो ये वाला आपका सेंटर कैसा होता है, सॉफ्ट, तो इस पर अटैक करेगा। ठीक है, यहाँ पर लिख लेते, ये आपका कंपाउंड ये बने, यहाँ से M E two C L I attack करेगा, कॉपर के ऊपर पॉजिटिव, यहाँ पर निगेटिव अटैक, एक मिथिल अटैक, यहाँ से बना इनोलेट आयन, यहाँ पर आपका इनोलेट आयन, यहाँ पर मिथिल, एक दो तीन चार पाँच, भाई ये इनोलेट है, ये आपका इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर हो जाएंगे रिएक्शन, ये कॉन्जुगेशन में आएगा, ये कार्बन थ्रू इस पर अटैक, यहाँ से ब्रोमीन बाहर, कितने मेंबर बन रही है, one two three four five six, बना लो सिक्स मेंबर रिंग, ये रहा आपका प्रोडक्ट। ऐसा ऑप्शन आपको कौन से इसमें दिखाई दे रहा है? ऐसा ऑप्शन सिर्फ आपका एक ही ऑप्शन है जिसमें दिखाई दे रहा है आपको ऑप्शन डी। ठीक है, ये तो ब्रिज कंपाउंड है, ये तो पॉसिबल ही नहीं है अभी, ये कहाँ से बन गया, ये भी नहीं है पॉसिबल, तो आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा, ऑप्शन डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the major product of form in the following reaction is, IIT JAM 2014 का क्वेश्चन है आपका। यहाँ पर आपको कुछ बेंजोइक एसिड दिया जाए, उसकी रिएक्शन अगर आप सोडियम इन लिक्विड अमोनिया और साथ में आपको C four H nine bromine means आपको अल्किल हैलाइड दिया गया। जैसे आप ये रिएजेंट को देखते हो तो आपको पता चलना चाहिए कि ये कौन सा है भाई, यहाँ पर होने वाला है Birch reduction. C double bond O H आपका इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, तो उसके केस में बर्च रिडक्शन कैसा होता है भाई, ये इलेक्ट्रॉन्स आपके कुछ इस तरह से मूव होंगे, यहाँ पर आ जाएगा आपका पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। बाद में जो सोडियम है उसकी टेंडेंसी इलेक्ट्रॉन्स देना, एक इलेक्ट्रॉन्स दे देगा भाई, यहाँ से रेडिकल्स मिलेगा, फिर से एक इलेक्ट्रॉन्स दे देगा, निगेटिव बनेगा, फिर से एक इलेक्ट्रॉन्स दे देगा, निगेटिव चार्ज बन जाएगा।
अब भाई यहाँ पर ऑक्सीजन के ऊपर निगेटिव चार्ज है, तो ये क्या करता है, न्यूक्लियोफाइल की तरह एक्ट करता है। ये सी फोर एच नाइन पे अटैक करेगा, यहाँ से ब्रोमीन बाहर निकल जाएगा, ठीक है। और ये जो निगेटिव चार्ज है ये एन एच थ्री से क्या करेगा, प्रोटॉन ले लेगा, यहाँ से आपको प्रोडक्ट मिल जाएगा कुछ इस तरह, C double bond O H C four H nine. Electron withdrawing group है तो वहाँ से आपका हटके डबल बॉन्ड बनते हैं। तो यह आपका फेमस आपकी नेम रिएक्शंस बोल लो या फिर रिडक्शंस, बर्च रिडक्शन, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट है, इसे स्टार कर लेना, बहुत बार एग्जाम में पूछे गए। यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा, ऑप्शन ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पर क्या क्वेश्चन पूछा गया। Next question, the correct set of reagent required for the following transformation is. IIT JAM 2015 का क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको अल्कोहल दिया गया है, सेकेंडरी अल्कोहल, और यहाँ पर आपको क्या दिख रहा है, सी डबल बॉन्ड हुआ, मीन्स ऑक्सीडेशन हुआ होगा। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन सा है आपका यहाँ पर, सी आर ओ थ्री से हम यहाँ पर ऑक्सीडाइज कर सकते हैं। तो यहाँ से क्या समझ में आया सर, यहाँ पर हमारा अल्कोहल था, सेकेंडरी अल्कोहल। जैसे मैं इसकी रिएक्शंस कराता हूँ क्रोमियम ट्राइऑक्साइड के साथ में, ये मुझे कन्वर्ट करके देगा सी डबल बॉन्ड ओ, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। अब मुझे बता ये क्या है, इलेक्ट्रोफाइल है, इलेक्ट्रोफाइल की तरह एक्ट होगा, ये न्यूक्लियोफाइल की तरह एक्ट कर सकता है क्या? यहाँ पर एक्रिलोनाइट्राइल दिया आपको, इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर वगैरह। तो यहाँ पर क्या होगा, अगर मैं इसकी रिएक्शंस कराता हूँ N A O H, N A O H base है, एसिडिक प्रोटॉन पिक करेगा, यहाँ से इनोलेट आयन बनाएगा। क्या बनाएगा भाई, इनोलेट आयन। आप इनोलेट आयन है, इनोलेट आयन आपका न्यूक्लियोफाइल की तरह एक्ट कर सकता है। ये बना भाई इनोलेट आयन, यह आपका न्यूक्लियोफाइल की तरह एक्ट कर सकता है। अब यहाँ पर क्या दिया आपको, मिथिल एक्रिलेट, ठीक है। मिथिल एक्रिलेट का स्ट्रक्चर्स क्या है भाई देख लो। मिथिल एक्रिलेट का स्ट्रक्चर्स कैसा होता है, यहाँ पर C H two C double one O C S three, ये होता है मिथिल एक्रिलेट। आपको स्ट्रक्चर्स पता होना चाहिए। अब यहाँ पर ये न्यूक्लियोफाइल है, यह आपका इलेक्ट्रोफाइल है, इस पे हो जाएंगे रिएक्शन। तो यहाँ पर आपका इनोलेट है, ठीक है, न्यूक्लियोफाइल, और यहाँ पर है इलेक्ट्रोफाइल। हो जाएंगी रिएक्शन किस तरह से, ये ओ माइनस कॉन्जुगेशंस में, बाद में इस वाले कार्बन पर टैग, ये यहाँ पर और ये, ठीक है। सॉफ्ट न्यूक्लियोफाइल की तरह एक्ट करेगा और आपको प्रोडक्ट क्या मिलेगा कुछ इस तरह से। यहाँ पर सी डबल वन ओ, यहाँ पर आ गया C H two बाद में यहाँ पर आ गया आपका डबल बॉन्ड, यहाँ पर O माइनस, यहाँ से ओ सी एस, बाद में ये H प्लस ले लेंगे एब्स्ट्रैक्ट करके और यहाँ पर आपको फाइनल प्रोडक्ट मिल जाएगा ये वाला। तो आपका करेक्ट आंसर कौन सा होगा, option C, C R O three oxidising agent, बाद में बेस और फिर बाद में आपकी वन फोर एडिशंस करने के बाद में ये इनॉल से कीटो फॉर्म में चले जाएंगे। तो करेक्ट आंसर होगा सी। ठीक है, आपको रिएक्टेंट दिया गया था, प्रोडक्ट भी दिया गया था, आपको सिर्फ सीक्वेंस आपकी रिएजेंट की फाइंड आउट करना था। ठीक है, आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन समझते हैं क्या पूछा गया। IIT JAM 2015 का क्वेश्चन है, identify the correct reagents require for the following transformations. आपको कंपाउंड दिया गया, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी आपको रिएक्टेंट है और प्रोडक्ट गिवन है, आपको नंबर ऑफ जो सीक्वेंस है रिएजेंट की करेक्ट सीक्वेंस उसे फाइंड आउट करना। ठीक है, यहाँ पर देखते हैं N A B H four, N A B H four आपके अल्डिहाइड को रिड्यूस करता है, एस्टर को रिड्यूस नहीं करता। लेकिन अगर आप कंपाउंड पे देख पा रहे हो तो यहाँ पर aldehyde functional group as it is है, तो ये तो नहीं हो सकता। सेकंड देखते हैं L I L H four, L I L H four दोनों को सी एच टू ओ एच करेगा, यहाँ पर तो अल्डिहाइड एज इट इज है, ये ऑप्शंस भी एलिमिनेट हो गया क्योंकि लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड कैसा होता है, strong reducing agent, strong reducing agent होता है। ये दोनों को कन्वर्ट करेगा भाई, क्यों भाई दोनों को कन्वर्ट करेगा सी एच टू ओ एच में, ये अल्डिहाइड को कन्वर्ट करेगा आपके सी एच टू ओ एच में। थर्ड देखते हैं यहाँ पर वन टू डायोल दिया गया, प्रोटेक्टिंग ग्रुप है, एच प्लस जो मोर रिएक्टिव कार्बोनिल कंपाउंड होगा उसके साथ में रिएक्ट करेगा। ये रहा बेंजाइन, बेंजीन कंपाउंड, यहाँ पर ये अल्डिहाइड, जैसे मैं इसकी रिएक्शंस दिखाता हूँ वन टू डायोल के साथ में C H two, C H two, यहाँ पर ओ एच, ओ एच, तो यहाँ पर प्रोटेक्शन हो जाएगा, ये लो सी, यहाँ पर O, O, C H two, C H two, O और यहाँ पर हाइड्रोजन। अब यहाँ पर देखो आगे आपको दिया गया लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, ठीक है, ये तो प्रोटेक्टिंग ग्रुप है आपका, प्रोटेक्ट हो गया। अब लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड किसे रिड्यूस करेंगे भाई, एस्टर फंक्शनल ग्रुप को। जैसे मैं लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ में रिएक्शंस कराता हूँ, ये जो आपका एस्टर फंक्शनल ग्रुप है ये कन्वर्ट हो जाएगा सी एच टू ओ एच में। तो यहाँ से क्या बना भाई, यहाँ से बनकर आया सर, यहाँ से निकल कर आया आपका सी एच टू ओ एच और यहाँ पर सी ओ ओ और यहाँ पर हाइड्रोजन, ठीक है। अब यहाँ से फिर से अगर मैं ये H प्लस ऐड करता हूँ, S three O plus H plus water होगा, तो ये फिर से डीप्रोटेक्ट हो जाएगा और यहाँ से बन जाएगा आपका compound C H O C H two O H. अब भाई इसे क्या करो, रोटेट करो, रोटेट करो, क्या मिलेगा आपको? जैसे मैं रोटेट करता हूँ यहाँ ऊपर ऊपर आ जाएगा सी एच टू एच और यहाँ पर आ जाएगा सी एच। समझ में आया? तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शंस कौन सा होगा भाई? करेक्ट ऑप्शंस हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, ठीक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन था, बहुत सारे कंसेप्ट यहाँ पर अप्लाई हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन से समझते हैं भाई क्या पूछा गया। चलो, the major product X and Y in the following reaction IIT JAM 2016 का क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कंपाउंड दिया गया, उसकी रिएक्शन अगर आप कराते हो Grignard reagent with copper reagent, जैसे ही कॉपर दिखाई दे रहा है तो आपको पता है कि वो सॉफ्ट रिएजेंट बन जाता है। मीन्स कैसे एडिशंस बताएंगे, वन फोर एडिशन। तो यहाँ पर आपको दिख रहा है कि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट हार्ड होता है, लेकिन उसके साथ में कॉपर दिया है भाई, तो कॉपर के होने की वजह से ये वन फोर अटैक बताता है। कैसा? वन फोर एडिशंस। ये यहाँ पर, यहाँ पर ओ माइनस, यहाँ पर आ गया मिथिल। सेकंड स्टेप में आपको मिथिल आयोडाइड गिवन है, मिथिल आयोडाइड आपका इलेक्ट्रोफाइल की तरह एक्ट होगा, ये यहाँ पर ये इस पे मिथिल पर अटैक करेंगे, यहाँ से आयोडीन लीव हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से क्या बना, सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ से मिथिल, यहाँ पर मिथिल और यहाँ पर मिथिल, ठीक है। जैसे मैं रिएक्शंस कराता हूँ M C P B A metachloro पर बेंजोइक एसिड के साथ में, M C P B A पर एसिड है, कौन सी रिएक्शंस होंगी यहाँ पर, बेयर विलिजर ऑक्सीडेशंस, यहाँ पर रिएक्शन होंगी बेयर विलिजर ऑक्सीडेशन। तो यहाँ पर ऑक्सीजन कहाँ पर इंसर्ट होगा, मोर, ये कैसा होता है, इलेक्ट्रोफिलिक ऑक्सीजन होता है, यहाँ पर इलेक्ट्रोफाइल की तरह एक्ट होता है। तो जो आपके मोर इलेक्ट्रॉन रिच साइड होंगी, तो यहाँ पर मोर सब्स्टिट्यूटेड साइड ये वाली है, इस वाले पोजीशन पे ऑक्सीजन इंसर्ट हो जाएगा, आपको प्रोडक्ट मिल जाएगा कुछ इस तरह से।
देख लो ऐसा ऑप्शन कहाँ पर है, यहाँ पर वन टू एडिशन हुई है तो नहीं हो सकता, यहाँ पर वन फोर ये है ये, लेकिन ऑक्सीजन यहाँ पर इंसर्ट हुआ है, मोर सब्स्टिट्यूटेड साइड से होता है तो ये नहीं हो सकता। आपका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी। ठीक है, यहाँ पर आपकी पहली स्टेप में one four addition Gilman reagent one four addition बताता है, और दूसरी स्टेप में आपकी बेयर विलेजर ऑक्सीडेशन पूछा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई, IIT JAM 2018 का क्वेश्चन है, the major product, the major product form in the following reaction is. ठीक है, आपको बेंजा बेंजीन कंपाउंड दिया गया, उसकी रिएक्शन अगर आप N A N H two strong base in presence of liquid N H three कराते हो तो यहाँ पर आपको क्या दिखाई दे रहा है, N A N H two क्या है भाई, स्ट्रॉन्ग बेस है, एसिडिक प्रोटॉन को पिक करेंगे। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर तो ये वाला प्रोटॉन्स भी एसिडिक है और ये वाला प्रोटॉन्स भी एसिडिक, दोनों प्रोटॉन पिक करो, यहाँ से प्रोटॉन पिक हुआ, यहाँ पर बना अनायन, यहाँ पर क्लोरीन लगा हुआ है और यहाँ से प्रोटॉन पिक हुआ, यहाँ पर बना अनायन। अब ये निगेटिव चार्ज है, के बाजू में हेलोजन से निकल जाएगा, न्यूट्रल होना चाहेगा निगेटिव चार्ज। ये बना भाई आपका अनायन और ये निगेटिव चार्ज। अब देखो ये इलेक्ट्रोफाइल बेंजाइन कैसा होता है, बेंजाइन एक इंटरमीडिएट होता है, यहाँ से बेंजाइन बना, ये बेंजाइन है भाई, बेंजाइन एक इंटरमीडिएट होता है। कोई बाहर वाला अटैक करे उससे पहले जो कंपाउंड में न्यूक्लियोफाइल प्रेजेंट है वही अटैक करेगा। ये निगेटिव चार्ज क्या कर लेता है, अटैक कर लेता है। वन टू थ्री फोर फाइव, यहाँ पे साइनाइड, यहाँ पे निगेटिव चार्ज, ये निगेटिव चार्ज एन एच थ्री से एच ले लेगा, यहाँ से बन जाएगा आपका फाइनल प्रोडक्ट। देख लो ऐसा ऑप्शन कहाँ पर है जहाँ पर फाइव मेंबर रिंग बनी है, तो आपका अगर देखते हो तो ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं, आपका एक ही ऑप्शन है जहाँ पर फाइव मेंबर रिंग बनी है। तो यहाँ पर कौन सा इंटरमीडिएट फॉर्म हो रहा है, यहाँ पर बेंजाइन इंटरमीडिएट फॉर्म हो रहा है। ठीक है, इजी क्वेश्चन था, तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, the sequence of three step involve in the following conversion is. IIT JAM 2018 का क्वेश्चन है, बेंजीन है और बेंजीन के ऊपर आपको सब्स्टिट्यूटेड ग्रुप दिखाई दे रहे हैं कुछ, तो अल्किल ग्रुप तो यहाँ पर देख लेते। जैसे मैं बेंजीन, बेंजीन की रिएक्शन यहाँ पर क्या है, Friedel Craft alkylation, Friedel Craft acylation. पहले मैं क्या करता हूँ, असाइलेशन रिएक्शंस करता हूँ, असाइलेशन रिएक्शंस कर कर देख लो, तीन कार्बन है, यहाँ से मैं क्या करता हूँ पहले असाइलेशन रिएक्शंस में ऐसी होती है acylation reaction. Nucleophile electrophilic centre, जो भी असाइल क्लोराइड है इलेक्ट्रोफाइल की तरह एक्ट करता है, उस पर अटैक करके असाइलेशन प्रोडक्ट मिलता है। यहाँ से ये क्लोरीन के साथ में बाइंड होगा, ये यहाँ से निकल जाएगा। यहाँ से बन गया हमारा अच्छा इलेक्ट्रोफाइल। अब ये इस पर अटैक कर सकता है, यहाँ से बना आपका असाइल प्रोडक्ट। अब यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, मुझे आ, अब बनाना है भाई मेटा पोजीशंस पे मिथिल आइसोप्रोपाइल ग्रुप लगाना है। मैं आइसोप्रोपाइल क्लोराइड ले सकता हूँ। यहाँ पे भी मैं क्या यूज़ करता हूँ, लिविस एसिड, तो इसके साथ में बाइंड करें, इसे निकाल जाए। यहाँ से क्या बनेगा आपका कार्बोकैटायन। अब ये वाला ग्रुप कैसा है आपका, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है। और इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप कैसे होते हैं, meta directing group, meta directing. इसके मेटा पोजीशंस पे आपका इलेक्ट्रोफाइल बाइंड होगा। अगर मैं बात करूँ तो ये यहाँ पर है, तो इसकी मेटा पोजीशंस कौन सी है भाई, यहाँ पर सिर्फ ईटी आएगा, इसकी मेटा पोजीशंस ये वाली है, फिर जुड़ गया आपका ये वाला। अब मैं रिडक्शंस कराता हूँ, कौन सा reductions, Clemmensen reduction. Clemmensen reductions का रिएजेंट क्या होता है आपका, zinc H G in presence of concentrated S. क्या ही है क्लेमेंसन रिडक्शन। जो सी डबल बॉन्ड ओ है उसे कन्वर्ट करता है सी एच टू में, तो यहाँ से क्या बनेगा ई टी, ये बन जाएगा आपका हाइड्रोजन, और ये आपका इथिल मीन्स आपके दो कार्बन, ये रहा है दो कार्बन। तो देख लो आपको ऐसे ऑप्शंस बना कर दिया है और ऐसे प्रोडक्ट बना कर दिया है। तो यहाँ पर पहली रिएक्शन हमने कौन सी की है, असाइलेशन रिएक्शन। असाइलेशन पहले किसमें, ये नहीं हो सकता, ये हो सकता है। बाद में हमने अल्काइलेशन किया है, बाद में रिडक्शन किया है, तो यहाँ पर अल्काइलेशन फिर रिडक्शन, तो आपका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन बी। ठीक है, पहले फ्रीडा का आप असाइलेशन, बाद में अल्काइलेशन और बाद में क्लेमेंसन रिडक्शन, जो कार्बोनिल को मिथिलीन कंपाउंड में कन्वर्ट करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन आपका।
The product X in the following reaction IIT JAM 2018 का क्वेश्चन है, जहां पर आपको क्या दिया गया, titanium chloride in the presence of zinc copper. जैसे आपको ये रिएजेंट दिए दिखाई देता है अभी, आपको याद रखना है यहाँ पर, यहाँ पर कौन सी रिएक्शंस होंगी, कपलिंग रिएक्शन होंगी। इंपॉर्टेंट नेम रिएक्शन है जिसका नाम है मैकमोरी कपलिंग, ठीक है। दूसरे साइक्लोपेंटानोन के साथ में रिएक्शंस कराएंगी और यहाँ पर आपको बनाकर देंगी अल्कीन। यहाँ पर मैं रिएक्शन लिख लेता हूँ, यहाँ से आपको बनाकर देंगी प्रोडक्ट अल्कीन। दोनों सी डबल बॉन्ड ओ को निकालना है और बीच में अल्कीन लगाना है। अब इसकी रिएक्शन आप करा रहे हो कोल्ड अल्कलाइन के एम एन ओ फोर के साथ में, cold alkaline K M N O four oxidising agent है। ये क्या करेगा अभी, ये बना कर देता है आपको diol, double bond is converted into diol, यहाँ से बना डायोल। अब यहाँ पर एच टू एस ओ फोर है तो एच प्लस कंडीशन गिवन होंगी, किसी एक एच प्लस को प्रोटोनेट कर लो, वाटर बना, वाटर गुड लिविंग ग्रुप है, यहाँ से निकाल दो, कार्बोकैटायन बना। अभी ये कार्बोकैटायन को और ज़्यादा स्टेबलाइज करो, और ज़्यादा कैसे कर सकते हैं अभी, ये कार्बोकैटायन आपका है मानो टर्शियरी, इसे और भी ज़्यादा स्टेबलाइज कैसे कर सकते हैं, मैं अगर फाइव मेंबर से सिक्स मेंबर कन्वर्ट करता हूँ, फाइव मेंबर से सिक्स मेंबर रिंग एक्सपांड हो सकती है। कितने मेंबर बन रही है, one two three four five six. तो जो कार्बोकैटायन बनेगा कहाँ बनेगा भाई, बिल्कुल ऑक्सीजन के बाजू में। अब ये कार्बोकैटायन कैसा बना, पहले वाले से बेटर, और यहाँ से फाइव वाली का स्ट्रेन भी रिलीज हो गया। ये कैसा है, मोर स्टेबल, मोर स्टेबल। बाद में प्लस एम से स्टेबलाइज कर लेंगे, कार्बोनिल कंपाउंड बन जाएगा। और ये रहा आपकी फाइव मेंबर। तो देख लो ऐसा ऑप्शन कहाँ पर, जहाँ पर six member ring with five member ring, तो ऐसा ऑप्शन आपका एक ही है, ये नहीं हो सकता। फाइव मेंबर पे कार्बोनिल, यहाँ पे सिक्स पे, ये नहीं, ये नहीं, तो आपका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी। क्लियर है? तो यहाँ पर देखो आपकी नेम रिएक्शन भी इन्वॉल्व है, रिएजेंट भी इन्वॉल्व है और आपका इंटरमीडिएट भी इन्वॉल्व है। Organic Chemistry में हमेशा आपको कंबाइंड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, पर्टिकुलर टॉपिक से कभी आपको क्वेश्चंस पूछे नहीं जाएंगे, ज़्यादातर आपको मिक्स क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन।
The correct set of reagent for the following conversion is. यहाँ पर देखना, ऐसे क्वेश्चन आपको बहुत बार पूछे गए हैं भाई, रिएक्टेंट दिया गया, प्रोडक्ट भी बनाकर दिया गया और यहाँ पर आपको रिएजेंट फाइंड आउट करना। बहुत सिंपल क्वेश्चंस होते हैं, देख लेते हैं। यहाँ पर, यहाँ पर आपको कंपाउंड गिवन है, ये वाला OME, यहाँ पर BR, ठीक है। जैसे आप इसकी रिएक्शंस कराते हो NaNH2 के साथ में in the presence of liquid NH3, strong base से क्या करेंगे, एसिड प्रोटॉन, यहाँ पर SN1 तो हो नहीं सकती, SN2 हो नहीं सकती, आपकी एडिशन एलिमिनेशन रिएक्शन नहीं हो सकती, तो यहाँ पर कौन सी होंगी फिर elimination addition, NaNH2 आपके एसिडिक प्रोटॉन पिक करेगा, यहाँ से ये निकल जाएगा, यहाँ से क्या बनेगा बेंजाइन, डबल बॉन्ड को सही से लिखता हूँ मैं, यहाँ पर बन जाएगा आपका बेंजाइन। बेंजाइन कैसा होता है, रिएक्टिव होता है, न्यूक्लियोफाइल के साथ में रिएक्शंस बताएंगे। न्यूक्लियोफाइल कौन है यहाँ पर NH2, ठीक है। अब ये न्यूक्लियोफाइल की तरह एक्ट करेगा, लेकिन जो OME ग्रुप है ये कैसा एक्ट करता है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप की तरह, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप की तरह। इसका माइनस आई इफेक्ट ज़्यादा लगता है। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होंगे ऑक्सीजन के लोन पर डोनेट करेंगे तो ये प्लस एम लगाएंगे, ऐसा नहीं होता है। बेंजाइन के केस में minus I effect electron withdrawing group की तरह नेचर्स बताता है। वही लिख कर लिख लेना, यहाँ पर लिख लेना IMP करके, आपने बहुत बार पढ़ा भी होगा। बाद में NH2 आएगा भाई आपका, अटैक करेगा, यहाँ से निगेटिव चार्ज क्यों भाई यहाँ पर ही मेटा पे ही क्यों करा, क्योंकि जो निगेटिव चार्ज बन रहा है वो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप के बाजू में बन रहा है, यहाँ से जो निगेटिव चार्ज है वो स्टेबलाइज हो रहा है, ये रहा निगेटिव चार्ज। अब ये निगेटिव चार्ज कैसा है, अब स्टेबलाइज हो रहा है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आगे आगे भाई H प्लस एब्स्ट्रैक्ट कर लेंगे, निगेटिव चार्ज है NH3 से H प्लस एब्स्ट्रैक्ट, ठीक है, और यहाँ पर आ गया आपका NH2। अब जैसे आप इसकी रिएक्शंस दिखाते हो भाई किसके साथ में, यानी Na2 डाइल्यूट HCl, यहाँ से आपको क्या मिला HNO2, जो NH2 है उसे कन्वर्ट करेंगे N2 में, अब N two good leaving group होता है, लिविंग ग्रुप होता है। जैसे मैं साइनाइड की रिएक्शन दिखाता हूँ कॉपर साइनाइड की, तो भाई यहाँ से ये निकल जाएगा और साइनाइड यहाँ पर जुड़ जाएगा। तो यहाँ पर आपकी सिंपल सी रिएक्शंस होने वाली है जहाँ पर N टू निकलेगा और साइनाइड अटैक। जनरली तो ऐसे एन टू पे यहाँ पर कार्बोकटायन तो फॉर्म नहीं होता, लेकिन कुछ केसेस में पाया गया कि एन टू निकलने के बाद में कार्बोकटायन फॉर्म होता है, जैसे सैंडमेयर रिएक्शन, तो यहाँ पर कार्बोकटायन टाइप कुछ फॉर्म होगा और फिर आपका साइनाइड अटैक करेगा, तो यहाँ पर आपका फाइनल प्रोडक्ट बन जाएगा। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा है आपका देख लो, यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन है आपका ए, जहाँ पर पहले बर्च आपका बेंजाइन इंटरमीडिएट फॉर्म हुआ, बाद में न्यूक्लियोफाइल अटैक किया, बाद में जैसे रिएक्शंस कराते भाई N A N A two S C L, तो यहाँ से आपको नाइट्रस एसिड के साथ में डायज़ोनियम सॉल्ट बना कर देता है। फिर अच्छा लिविंग ग्रुप बन गया एन टू, साइनाइड का अटैक करा दो, कॉपर कुप्रस साइनाइड आपको दिया है, न्यूक्लियोफाइल अटैक कर लेगा और आपकी एन टू को निकाल देगा। ये बना आपका प्रोडक्ट और करेक्ट ऑप्शन हो गया आपका ए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई। यहाँ पर IIT JAM 2017 का क्वेश्चन है, the product are in the following reaction is. यहाँ पर आपको कंपाउंड दिया गया, उसकी रिएक्शन अगर आप ओजोनोलिसिस, ओजोनोलिसिस में से यहाँ पर ओ थ्री, ठीक है, तो भाई यहाँ पर जब भी अल्कीन है उसे ब्रेक कर दो, दोनों तरफ ऑक्सीजन लगा लो, सिंपल सा आपका ओजोनोलिसिस का काम होता है। तो यहाँ से क्या होगा भाई, ये दोनों, ये जो अल्कीन है ब्रेक होंगी, यहाँ पर आ जाएगा सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पर आ जाएगा सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पर आपके दो मिथिल लगे हुए, ठीक है। मैंने क्या किया, जो अल्कीन थी उसे बीच में से ब्रेक किया, दोनों तरफ ऑक्सीजन लगा, यही होता है ओजोनोलिसिस का काम, ठीक है। बाद में यहाँ पर एक्वियस NaOH है, अल्डोल रिएक्शन हो सकती है, एक्वियस NaOH अल्डोल रिएक्शन, किसी एक जगह से प्रोटॉन निकाल दो, मानो यहाँ से प्रोटॉन निकाल रहे हो आप, ये इनोलेट बनेगा, क्यों भाई इनोलेट बनेगा, यहाँ पर मिथिल। अब एक न्यूक्लियोफाइल की तरह एक्ट होगा, एक आपका इलेक्ट्रोफाइल, ये मान लो आपका न्यूक्लियोफाइल है, ये इलेक्ट्रोफाइल है, हो जाएँगे रिएक्शन, कर लो ओ माइनस, यहाँ से अटैक होगा यहाँ पर one two three four five five, ठीक है। और यहाँ से कितनी बनी आपकी दूसरी रिंग, यहाँ से बनी, चलो ये बनी आप पहले फाइव मेंबर रिंग, ये फाइव मेंबर रिंग, और उसके बाद में बाजू में कितने मेंबर बनी, ऐसे वन टू थ्री फोर। तो यहाँ से देखते हैं, यहाँ से नंबरिंग आएंगी भाई, यहाँ से नंबरिंग आएंगी one two three four five six, ठीक है। एक बनेंगे आपके फाइव, एक बनेंगे सिक्स। यहाँ पर मैं कुछ इस तरह से लिख लेता हूँ, ये बनी आपकी सिक्स, ठीक है। यहाँ पर आपका था वन, यहाँ पर टू, ग्रीन वाले का यहाँ पर two three four five, black green वाले भी नंबर दे देता हूँ मैं। ग्रीन वाले नंबर कुछ इस तरह के होते हैं, थ्री फोर फाइव और सिक्स। फोर पे लगे हुए थे दो मिथिल, ये रहे दो मिथिल, तो सिक्स पे आ गया आपका ओ एच। कुछ इसी तरह से है भाई, ठीक है। बाद में यहाँ से आपका प्रोटॉन निकलेगा, अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कंपाउंड बन जाएगा। यहाँ पर है दो मिथिल, देख लो ऐसा ऑप्शन कहाँ पर है। इसे ही क्या करता हूँ मैं, थोड़ा सा रोटेट करके लिखता हूँ। रोटेट करके अगर मैं लिखूँ, रोटेट, मुझे ऐसा मिलेगा। दोनों सेम ही तो है भाई, क्या डिफरेंस है, बिल्कुल दोनों सेम है। देख लो ऐसा ऑप्शंस, ऐसा ऑप्शंस आपको दिया ऑप्शंस डी, ठीक है। जहाँ पर सिक्स मेंबर पे दो मिथिल है, बीच में डबल बॉन्ड, और यहाँ पर फाइव मेंबर रिंग। ए गलत, बी गलत, सी गलत, आपका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, ठीक है। सिंपल सी पहले ओजोनोलिसिस रिएक्शन, यहाँ पर भी रिएजेंट या आपकी इन्वॉल्व है, और दूसरी नेम रिएक्शन जो इंट्रामोलिकुलर अल्डोल रिएक्शन, ठीक है। यहाँ पर भी आपको कंबाइंड क्वेश्चंस पूछा गया और इजी क्वेश्चन है, सिर्फ आपको नंबरिंग देना है ताकि आपका क्वेश्चन रॉन्ग ना हो। नेक्स्ट देखते हैं भाई यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, IIT JAM 2017 का क्वेश्चन है। वैसे तो ये नेम रिएक्शन का क्वेश्चन है। जैसे आपको दिखा दे रहा है कार्बोनिल कंपाउंड और एरो के ऊपर अगर हाइड्रोक्सिलेमाइन दिखा दे रहा है एच प्लस, आपको समझ में आना चाहिए कि यहाँ पर आपका ऑक्साइम फॉर्म होने वाला है। और ऑक्साइम कौन सी नेम रिएक्शंस में फॉर्म होता है, बेकमन रीअरेंजमेंट। यहाँ पर मैं ऐसे लिख लेता हूँ, ये पी एच है, ये सी डबल बॉन्ड ओ है और ये पी एच। अगर मैं इसकी रिएक्शंस करा रहा हूँ N H two O H in the presence of S C, ठीक है। तो यहाँ से मुझे क्या समझ में आया, यहाँ से बना एन आपका एन ओ एच ऑक्साइम, ये बना ऑक्साइम।
अब यहाँ पर जो ओ एच है आपका H प्लस एब्स्ट्रैक्ट कर से ऑक्सीजन के पास लोन पेयर से H प्लस एब्स्ट्रैक्ट करेगा, यहाँ से बन जाएगा आपका P H C double bond N, यहाँ से वाटर, यहाँ पर पी एच। अब वाटर कैसा है, गुड लिविंग ग्रुप निकल जाएगा, लेकिन उसके एंटी पोजीशन पे जो भी ग्रुप होगा वो माइग्रेट होगा। यहाँ पर वाटर के एंटी पोजीशन पे कौन सा ग्रुप है, ये वाला, ये पी एच ग्रुप यहाँ पर माइग्रेट, यहाँ से वाटर लॉस, और यहाँ पर क्या बनेगा एन, यहाँ पर आ गया पी एच, यहाँ पर कार्बोकैटायन और यहाँ पर पी एच। अब यहाँ पर नाइट्रोजन के पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन से डोनेट कर देगा पॉजिटिव चार्ज को, प्लस एम से स्टेबिलिटी मिलेगी, यहाँ से बन जाएगा एन। लेकिन नाइट्रोजन के ऊपर कौन सा चार्ज आएगा, पॉजिटिव, क्योंकि उसने लोन पेयर डोनेट किया। अब नाइट्रोजन चाहता है मेरे ऊपर जो पॉजिटिव चार्ज है वो न्यूट्रलाइज हो जाए, यहाँ से वाटर अटैक करता है, वाटर गिवन है, ये रहा एन एच पी एच बन जाता है, यहाँ पर आपका C double bond O P H, ठीक है। यहाँ से पहले क्या बनेगा आपका, अटैक करने के बाद में ओ एच डबल बॉन्ड बनेगा, बाद में कुछ ये इनॉल टाइप है, बाद में एक टाउटोमर्स की तरह यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पर जाएगा हाइड्रोजन। अब देखो भाई हमें प्रोडक्ट क्या मिला, मैं इसे ओपन करके लिखता हूँ, ओपन करके लिखता हूँ, C double bond O N H C double bond O, यहाँ पर आपकी बेंजीन। अब यहाँ पर थर्ड स्टेप में आपकी ब्रोमिनेशन रिएक्शन हुई, लेकिन आपकी इलेक्ट्रॉन रिच रिंग कौन सी है, यहाँ पर नाइट्रोजन क्या कर रहा है, इलेक्ट्रॉन देके रिंग को एक्टिवेट कर रहा है, लेकिन यहाँ से ये क्या हो रहा है भाई, डीएक्टिवेट कर रहा है, डीएक्टिवेट, यहाँ पर एक्टिवेट, तो एक्टिवेटेड रिंग पे आपका इलेक्ट्रोफाइल बाइंड होगा, लेकिन जो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होते हैं वहाँ पर आपके ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग होते हैं, तो यहाँ पर अगर ऑर्थो पे आता है तो नाइट्रोजन का माइनस आई लगेगा, इसलिए पैरा पे आपका इलेक्ट्रोफाइल चले जाएगा और आपका प्रोडक्ट क्या बनेगा भाई, पैरा पे देख लो कुछ इस तरह से आपका प्रोडक्ट बन जाएगा। इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप के पैरा पोजीशंस पे, ऑर्थो पे क्यों नहीं जा सकता, क्योंकि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप पे आपका minus I effect, minus I effect भी तो बता सकता है नाइट्रोजन, तो इसके माइनस आई इफेक्ट की वजह से ऑर्थो पे नहीं जाएगा। देख लो ऐसे ऑप्शंस जहाँ पर नाइट्रोजन्स वाले केस में रिंग में और पैरा पे, तो आपका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, ठीक है। यहाँ पर कौन सी नेम रिएक्शन इन्वॉल्व है, बेकमन रीअरेंजमेंट, बेकमन रीअरेंजमेंट।
ठीक है, इंपॉर्टेंट नेम रिएक्शन है आपकी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The following conversion is carried out using, यहाँ पर भी आपको रिएक्टेंट दिया गया, प्रोडक्ट भी बनाकर दिया, आपको पूछा है कौन सी नेम रिएक्शंस या फिर रिएजेंट यहाँ पर इन्वॉल्व है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर देखें तो भाई यहाँ पर डबल बॉन्ड है। अगर मैं इसकी रिएक्शंस कराता हूँ वैकर प्रोसेस, वैकर ऑक्सीडेशन के साथ में, जहाँ पर पैलेडियम यूज होता है और साथ में आपका वाटर, तो यहाँ पर अगर कंपाउंड दूँ, आपने ऑर्गेनोमेटेलिक में पढ़ा होगा, तो यहाँ पर लिखना वैकर्स रिएजेंट, वैकर्स रिएजेंट, इसमें पैलेडियम प्लस टू, यहाँ से वो हाइड्रोलिसिस होती है, हाइड्रोलिसिस स्टेप, तो यहाँ से आपको मिलता है कार्बोनिल कंपाउंड। अब यहाँ पर अगर मैं बेस के साथ में रिएक्शंस बताऊँ, बेस एन ए ओ एच और ठीक है, और हैलोफॉर्म रिएक्शन दिखा रहा हूँ, N A O H haloform reaction means यहाँ पर लगा रहा हूँ मैं आपका कोई भी एक्स टू, यहाँ से क्या बन जाएगा भाई, यहाँ से, यहाँ से मुझे मिल गया, यहाँ पर पहले एसिडिक प्रोटॉन को पिक करेगा, यहाँ पर निगेटिव चार्ज, ये निगेटिव चार्ज अटैक करेगा भाई, यहाँ से निकल जाएगा। ऐसे तीन बार ये आ, तीन प्रोटॉन से भाई इसके पास तीन प्रोटॉन्स थे, एक दो तीन, तो तीन बार हैलोफॉर्म रिएक्शन हो सकती है। बेस आएगा, फिर से हैलोजन्स पर अटैक करेगा, एक्स एक्स एक्स, ठीक है। अब बाद में अगर मैं इसकी रिएक्शन वाटर के साथ में कराता हूँ क्या होगा, ओ एच एच है, ये अटैक करेगा यहाँ पे, ये निकल जाएगा, यहाँ से क्या बना आपका एम ई, यहाँ पर C double point O H, और यहाँ पर जो निगेटिव चार्ज है वो कैसा होगा, स्टेबलाइज, क्यों भाई, तो भाई यहाँ पर एक्स क्या है, हेलोजन से, हेलोजन से इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम है, तो जो निगेटिव चार्ज होगा वो क्या होगा, स्टेबलाइज। यहाँ से जो आपका एच है वो एच ले लेगा, यहाँ से बन जाएगा आपका जो भी, जैसे क्लोरीन है तो क्लोरोफॉर्म, ये प्रोडक्ट। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, यहाँ पर प्रोडक्ट देखो आपको यही मिला है। पहले आपने वैकर ऑक्सीडेशन किए और उसके बाद में हैलोफॉर्म रिएक्शन, ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शंस बी, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर। In the following reaction the major products E and F respectively. IIT JAM 2017 का क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको फेनॉल दिया गया, फेनॉल ये रहा फेनॉल। फेनॉल की रिएक्शन अगर आप करा रहे हो बेस के साथ में in the presence of CO2, ठीक है, तो यहाँ पर कौन सी नेम रिएक्शन इन्वॉल्व है, कोल्बे स्मिथ। कोल्बे स्मिथ। सबसे पहले एसिडिक प्रोटॉन को पिक करेंगे, यहाँ से आपका फेनॉक्साइड आयन बनेगा, ठीक है। अब ये फेनॉक्साइड आयन क्या करेंगे, अभी CO2 पे अटैक करेगा, लेकिन कैसा अटैक करेगा, कार्बन थ्रू। यहाँ से क्या बना भाई आपका इस तरह से कंपाउंड। भाई यहाँ पर एरोमेटिसिटी लॉस की है, फिर से एरोमेटिसिटी गेन करेगा, यहाँ से बनाएगा एक स्टेबल प्रोडक्ट एरोमेटिक कंपाउंड। बाद में हाइड्रोलिसिस स्टेप है OH हो जाएगा। अब यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप में ये रहा आपका ई प्रोडक्ट, तो ई प्रोडक्ट देख लो आपका, जहाँ पर ऑर्थो पोजीशंस पे एसिड है, तो यहाँ पर आपके पैरा पर दिया है, ये नहीं हो सकता, ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये नहीं हो सकता, ठीक है। अब अगर बात करें सेकंड कंपाउंड की, तो सेकंड कंपाउंड में देखो यहाँ पर, यहाँ पर इसकी रिएक्शंस की गई है भैया आपके एसिटिक अनहाइड्राइड के साथ में, और एसिटिक अनहाइड्राइड कैसा होता है आपका, हार्ड रिएजेंट्स होता है, तो डायरेक्टली अटैक होगा उस पर, डायरेक्टली भैया अटैक होगा ऑक्सीजन थ्रू। इसकी रिएक्टिविटी सबसे ज़्यादा होती है, कौन सा फंक्शनल ग्रुप है, अनहाइड्राइड, तो वहाँ पर ऑक्सीजन थ्रू डायरेक्टली अटैक होता है अभी, यहाँ से निकल जाएगा और यहाँ से प्रोडक्ट मिल जाएगा आपका ये वाला O C double point O C S three, यहाँ पर आपका सी ओ ओ एच। देख लो ऐसा ऑप्शन जहाँ पर ओ अल्काइलेशन ओ असाइलेशन हुआ है, तो यहाँ पर आपका O C O C S three C O two H, तो आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। यहाँ पर आपका दोनों जगह पर ओ असाइलेशन हुआ है, नहीं सिर्फ यहाँ पर जो ऑक्सीजन है वही आपका इलेक्ट्रॉन रिच है, वही इजीली अटैक कर सकता है, तो यहाँ पर ओ असाइलेशन होके आपको करेक्ट आंसर देगा ऑप्शन डी, ठीक है, ठीक है। यहाँ पर हमारे रिएजेंट के क्वेश्चंस खत्म होते हैं। Thank you so much for watching and happy learning. I hope आपको सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे। यहाँ पर हमारे रिएजेंट के क्वेश्चंस खत्म होते हैं। Thank you so much for watching and happy learning.